अगर अंबेडकर को लोग पढ़ने लगेंगे, जानने लगेंगे तो सवाल पूछने और विरोध करने की ताकत हासिल करेंगे, एकजुट हो जाएँगे। ये तो जातियों में बांटते हैं ना। आज बाबा साहब के नाम पर आप जैसे हम लोग जय भीम की बात जो कर रहे हैं, आप जरा देख लीजिए कि S C, S T, O B C, minority, कितने सारे लोग जय भीम बोल रहे थे। यही तो देश हम जानना देखना चाह रहे थे।
नमस्कार, मैं राहुल नागपाल और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया। हम लोग जंतर मंतर पर हैं और मेरे साथ में प्रोफेसर लक्ष्मण यादव हैं। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा को लेकर के आज यहाँ पे धरना जो है वो दिया गया था। तमाम देश के वो अम्बेडकरवादी लोग जो यहाँ पर आए थे, वो जिनकी मांग है कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा पार्लियामेंट के प्रांगण से जहाँ से हटाई गई उसको पुनः वहीं पर स्थापित की जाए। लक्ष्मण भाई, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की पचास साल पुरानी प्रतिमा हटा दी गई है, कैसे देखते हो पूरा मामला?
देखिए, ये बहुत दुखद है और जो भी अब तो पूरा देश अंबेडकरमय हो रहा है। इस बात की खुशी हम जैसे लोगों से और ज़्यादा और किसे होगी, जो कई सालों से हम लोग इसी की लड़ाई लड़ते रहे कि सामाजिक न्याय की लड़ाई मजबूत हो, ये देश बिरसा, फूले, अंबेडकर, पेरियार, लोहिया, मंडल, कांशीराम ऐसे विचारकों से चले ताकि न्याय और समता का हो। तो इस हजारों साल के संघर्ष के अगर सबसे बड़े कोई आइकॉन है तो वो बाबा साहब अंबेडकर हैं। और ये बात हम लोग सबको बता रहे हैं, पूरे देश को बता रहे हैं और लोग सुन भी रहे हैं। ऐसे में हर चीज़ का एक प्रतीकात्मक अर्थ होता है। हम जानते हैं कि बाबा साहब अंबेडकर की एक प्रतिमा की अहमियत क्या होती है। वो एक सम्मान का प्रतीक है, वो उनके कद का प्रतीक है, वो इस बात का प्रतीक है कि देश चलेगा तो बाबा साहब के विचारों से चलेगा। ऐसे में संसद के भीतर अगर कोई प्रतिमा है और वो इतनी पुरानी है तो इसका सम्मान होना चाहिए और अगर इसका अपमान होगा तो ये देश बर्दाश्त नहीं करेगा। हम इस बात की मांग करते हैं पूरे सम्मान के साथ और बेहतर ढंग से, बेहतर जगह। हाँ, इन लोगों की मांग तो ये है कि वहीं होनी चाहिए, मैं तो कह रहा हूँ और बेहतर जगह पे। जैसे हम लोग कितनी बार कहते रहे कि देश के संसद भवन का नाम भी बाबा साहब के नाम पर हो तो ये बुरा नहीं है, क्योंकि वो इस देश के, भारत के संविधान के सबसे बड़े आइकॉन हैं। आज सदन में शपथ ग्रहण हो रही है तो एक तरफ से 2014 और 2019 में धार्मिक नारे सुनाई दे रहे थे, अब की सबसे ज्यादा अगर कोई नारा सुनाई दिया तो जय भीम का नारा सुनाई दिया।
धार्मिक नारे सुना जय भीम का जय संविधान, जय विज्ञान, जय समाजवाद।
जय संविधान। हाँ जी।
सरकार की क्या मजबूरी है, क्यों मतलब इस प्रकार की वो हरकत तो सरकार ने की है?
सरकार ने इस चुनाव में देख लिया कि बड़े-बड़े तानाशाही लोगों का गुरूर इस देश की जनता कैसे ध्वस्त कर देती है और वो संविधान से छेड़खानी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। इसका मतलब संविधान बचाने की ताकत कौन दे रहा है? बाबा साहब अंबेडकर का संविधान दे रहा है। और वो संविधान अगर ताकत दे रहा है कि संविधान बचाया है और ये ताकत देने का काम बाबा साहब अंबेडकर कर रहे हैं, तो उन्हें कमजोर करेगी सरकार, ताकि लोग उनके ऊपर सवाल न पूछ सकें। अगर अंबेडकर को लोग पढ़ने लगेंगे, जानने लगेंगे तो सवाल पूछने और विरोध करने की ताकत हासिल करेंगे, एकजुट हो जाएंगे। ये तो जातियों में बांटते हैं ना। आज बाबा साहब के नाम पर आप जैसे हम लोग जय भीम की बात जो कर रहे हैं, आप जरा देख लीजिए कि S C, S T, O B C.
माइनॉरिटी, कितने सारे लोग जय भीम बोल रहे थे। यही तो देश हम जानना देखना चाह रहे थे। तो इससे वो डरते हैं, वो चाहते हैं कि बाबा साहब अंबेडकर पर बात ना हो, उनके संविधान पर बात ना हो, क्योंकि उन्होंने ही इनकी तानाशाही का अहंकार को मिटाया है। जी।
तो सवाल वही फिर खड़ा होता है कि ये सरकार जानती है कि अगर आप S C S T O B C को छेड़ोगे, जिसको पीडीए एक नया नारा दिया गया है, पीडीए को अगर आप छेड़ोगे तो ये बर्दाश्त नहीं होंगे। चाहे दो तारीख का भारत बंद हो, दो अप्रैल का भारत बंद हो, चाहे थर्टीन पॉइंट रोस्टर का मामला हो, किसानों का आंदोलन हो, सरकार को हमेशा झुकना तो पड़ा, सरकार फिर भी बार बार चेक करती है।
सरकार चेक करती है इसलिए क्योंकि मैं इसे और गहरे अर्थ में कहूँ कि जिससे वो संचालित होती है वो आरएसएस है। नागपुर का एक राष्ट्र, एक संगठन जो इस बंटवारे पर टिका ही हुआ है, जो देश सबका नहीं बनाना चाहता, वो अगर पूरे देश का विचार अगर आरएसएस चला रही है तो बीजेपी उसी का नेतृत्व करती है, वो दोनों में कोई अंतर नहीं है। और उनका झगड़ा विचारधारा का है। एक तरफ गोडसे, गोलवलकर, हेडगवार, सावरकर हैं, तो दूसरी तरफ बिरसा, फूले, अंबेडकर हैं, लोहिया हैं, कांशीराम हैं। ये विचारधारा का संघर्ष है। तो विचारधारा में उनका विचार तब तक नहीं जीत सकता जब तक इस विचार के लोगों को वो दबाएं न, जेल में न डालें, उनको बांटें, तोड़ें, आपस में लड़ा दें। ये काम वो हमेशा करते रहे हैं। हम जैसे लोगों का काम होता है कि नहीं, ये विचारधारा की लड़ाई में हम जीतेंगे क्योंकि हमारा विचार अच्छा है, हमारा विचार आइडिया ऑफ इंडिया का विचार है, मानवता का विचार है।
अच्छा है।
तो वो अपना काम करेंगे क्योंकि उनको सबसे बड़ी चुनौती इन्हीं से मिलती है। जो आरएसएस और बीजेपी है उसके लिए कोई खतरा इस देश में सबसे बड़ा नहीं है। इस देश में सबसे बड़ा खतरा आरएसएस बीजेपी के सामने है तो बाबा साहब का संविधान है, सामाजिक न्याय का विचार है, महापुरुषों के विचार है। तो इसलिए वो बार बार इनके खिलाफ काम करेंगे और हम जैसे लाखों लोग बार बार इसका करारा जवाब देंगे।
एक सवाल लास्ट में ले लेते हैं लक्ष्मण भाई, सवाल ये है कि कांशीराम साहब कहते थे कि इस देश के बहुजनों को मजबूत नहीं मजबूर सरकार चाहिए, तो आपको लगता है कि जो लक्ष्मण यादव ने, तमाम लोगों ने, हम जान रहे जैसे लोगों ने, रतनलाल सर जैसे लोगों ने मेहनत की, तो सरकार मजबूर हुई है?
आ, मुझे लगता है कि जब संकट इतना बड़ा हो कि लगे कि लोकतंत्र ही खत्म हो जाएगा, भारत के संविधान के बदलने की बात कोई और नहीं कर रहा था, खुद बीजेपी के लोग कर रहे थे। और पिछले 10 साल में बीजेपी ने अपने काम से भारत के संविधान को कमजोर किया। इसका एक एक प्रमाण हम लोग हमेशा देते रहे, हजारों लोग लड़ते रहे उसके खिलाफ। तो यह काम पिछले 10 साल में जो हो रहा था, इस पर मुहर लगाने के लिए चुनाव लड़ा जा रहा था कि 400 पार ताकि संविधान बदल दें, 400 पार तब कि इसको आरएसएस का भारत बना दें। तो जब इतना बड़ा खतरा हो तो अधिकतम सहमति की बजाय न्यूनतम सहमति की दरकार थी। हम जैसे जाने कितने लोग इसके लिए लड़ रहे थे, जो आपस में बहुत सारे लोगों की साजिश थी कि दलित दलित से लड़ जाए, पिछड़ा पिछड़े से लड़ जाए, गरीब गरीब से लड़ जाए, किसान किसान से लड़ जाए, कोई पार्टी के नाम पर बंट जाए, कोई किसी नाम पर बंट जाए।
इस चुनाव में हमने देखा कि संविधान के नाम पर सब एक हो गए, जो संविधान को मानते थे।
सब एक हो
मुझे लगता है ये बहुत पर्याप्त है। हम बचेंगे, जैसे अब हमने संविधान बचा लिया, क्योंकि आज की तारीख में सदन के भीतर अब बीजेपी के पास ये ताकत नहीं बची है कि वो संविधान से छेड़खानी कर दे। शपथ ग्रहण में विपक्ष ने इसका इशारा कर दिया है।
कर दिया।
हर हर एक, चाहे कांग्रेस, कौन जानता था कि कांग्रेस जिसने इतना गुनाह अतीत में किए हैं, उसके नेता राहुल गांधी सामाजिक न्याय की बात करेंगे, बाबा साहब की बात करेंगे, संविधान उठाएँगे, भागीदारी की बात करेंगे।
भागीदारी की बात करेंगे।
कौन जानता था कि समाजवादी पार्टी जैसी पार्टी जिसके ऊपर कई तरह के सवाल उठा उठाए जाते रहे, वो पार्टी अपने सारे बैनर पोस्टर में महात्मा फूले का तस्वीर लगाएगी, बुद्ध की बात करेगी, बाबा साहब को अपना सबसे बड़ा आइकॉन लोहिया के साथ बना लेगी और पीडीए की बात करेगी। उनके नेता अखिलेश यादव संविधान लेके शपथ लेंगे। सारे सपा के नेता जय भीम, जय समाजवाद, जय संविधान कर रहे हैं। कांग्रेस के नेता जय संविधान कर रहे हैं। चंद्रशेखर आजाद जीत कर गए, उनके ऊपर कैसे मजाक में उड़ाया गया कि भाई ये भाषण देने का नहीं है, तो उन्होंने कितना अच्छा जवाब दिया कि इसीलिए आए हैं, अब आप सुनने की आदत डाल लीजिए।
सुनने की आदत डाल
ये जो नया भारत आया, पप्पू यादव जब बोलने गए तो उन्होंने कहा छह छह साल छह बार का सांसद हूँ।
हाँ साहब चार बार इंडिपेंडेंट।
पहले ही दिन विपक्ष ने तेवर दिखा दिया। एक आदिवासी समाज के बहुत हमारे क्रांतिकारी योद्धा राजकुमार रोत गए हैं, उन्होंने प्रकृति और पुरखे के नाम पर अपने जय जोहार का नारा लगाया, जय भीम का नारा लगाया। मुझे यहाँ से एक उम्मीद नजर आती है और मुझे इतना सुकून मिल रहा है केवल इस बात का कि संविधान बदलने वाले अहंकार को हमने इस चुनाव में निपटा दिया और ये बहुत बड़ी जीत है। बाकी असहमतियां, बाकी कुछ अंतर्विरोध वो रहेंगे, उस पर हम बात करेंगे, उसे सुधारने का काम करेंगे। एक गुजारिश ये होती है कि आगे की तरफ देखने में हमारी लड़ाई मजबूत हो, सामाजिक न्याय की लड़ाई मजबूत हो, विचारधारा की लड़ाई मजबूत हो, इतना पर्याप्त है। बचेंगे तो आपस की लड़ाई सुलझा लेंगे।
आपस की लड़ाई सुलझा लेंगे। आप यादव हैं और लक्ष्मण यादव।